कभी किसी को मुकम्मल जहाँ नहीं मिलता, कभी ज़मीं तो कभी आसमां नहीं मिलता। जी हाँ, ज़िंदगी कुछ ऐसी ही है, एक चीज़ पे आगे बढ़ाती है तो दूसरों में कॉम्प्रोमाइज़ चाहती है, दो राह पे लाके हमें हमेशा खड़ी कर देती है। इसी के बारे में हमने पिछले वीडियो में बात की थी। दो ऐसी कॉमन सिचुएशन है जो हमारी ज़िंदगी में हमेशा हमारे सामने आती है, कहाँ आगे बढ़े और कैसे जाए, इसके बारे में हमने पिछले वीडियो में बात की थी। जब भी ये सिचुएशन मेरी लाइफ में आती है तो मैं क्या करती हूँ और इसके बारे में जब दूसरे लोग मुझे पूछते हैं कि उन्हें क्या करना चाहिए तो मैं उन्हें क्या कहती हूँ, इसके बारे में हम आज के वीडियो में बात करेंगे। हेलो, नमस्ते, how are you all today. अगर आपको नहीं मालूम मैं किस बारे में बात कर रही हूँ तो शायद आपने हमारा पिछला वीडियो नहीं देखा, तो पहले वो वीडियो देख लीजिए। जी हाँ, ये वाला जो आई कार्ड में अभी आपको लिंक दिख रही है वही वीडियो पहले देख लीजिए, क्योंकि जब आधी अधूरी बात हम सुनते हैं तो बात समझ में नहीं आती और जो बात समझ में नहीं आती वो Confusion क्रिएट करती है। तो Confusion में क्यों जिए, समझ लेते हैं बात को, तो वो वीडियो पहले देख के आइए। एक माँ अपनी जवाबदारी को छोड़कर, अपनी जिम्मेदारी को छोड़कर, अपने घर परिवार की जो जिम्मेदारी है उसके ऊपर, अपने बच्चों की जो जिम्मेदारी है उसके ऊपर, वो संभालते हुए अपने प्रोफेशनल लाइफ में आगे कैसे बढ़े, ये सिचुएशन के बारे में हम सबसे पहले बात करेंगे, क्योंकि सबसे ज़्यादा इसी के बारे में पूछा गया है। हमारी बहुत सारी बहनें इसी सिचुएशन का आज सामना कर रही है और उन्हें गाइड करने वाला कोई नहीं है। शायद मेरी इन बातों से उन्हें कुछ हौसला मिले और गाइडेंस मिले। सबसे पहले मैंने क्या किया जब मैं ये सिचुएशन में थी उसके बारे में बात मैं करूँगी, लेकिन मैं एक बात बता देती हूँ, हर एक की सिचुएशन डिफरेंट होती है। सो यहाँ पर एक ही मापदंड से काम नहीं चलेगा। सबसे पहले आपको अपनी सिचुएशन को मापना तोलना पड़ेगा। आप क्या चाहते हो, क्या बहुत मायने रखता है आपकी ज़िंदगी में, वो भी बहुत ज़रूरी है जानना आपको अपने लिए। तो जी हाँ, मैंने क्या किया, यहाँ पर मेरे बच्चे बहुत छोटे थे तब इतना मुझे एक्सटर्नल हेल्प नहीं था। मेरी सास हमारे साथ नहीं रहती थी और वो ज़्यादातर इंडिया रहती थी, इसलिए वो मुझे हेल्प नहीं कर पाती थी। लेकिन मैं जानती हूँ अगर वो मेरे साथ रहती तो मुझे अपने बच्चों की कोई चिंता नहीं होती। और मेरे पति का भी ट्रैवलिंग जॉब था, तो इसीलिए वो भी काफ़ी इस देश से बाहर ही रहते थे। तो बच्चों की पूरी जवाबदारी मेरे हाथ में थी, मेरे ऊपर थी। अब इस सिचुएशन में अगर मैं अपने काम पे बहुत ज़्यादा ध्यान देती तो मेरे बच्चे निगलेक्ट हो सकते थे। और मेरी प्रायोरिटी मेरे बच्चे हैं, मेरे बच्चे थे और मेरे बच्चे रहेंगे उनकी शादी हो जाने के बाद भी। जी हाँ, ये मेरा खुद का डिसीज़न है, इसमें किसी और का कोई हाथ नहीं है। सबने मुझे बहुत सपोर्ट किया और जब भी हो सका उन्होंने मेरे बच्चों को ध्यान दिया। लेकिन मैं एक ऐसी हूँ माँ जो अपने आप पे ज़्यादा विश्वास करती हूँ और खुद ही अपने बच्चों को छोड़ के कहीं पे मैं जाना नहीं चाहती थी। लेकिन उसी के साथ मेरे लिए मेरा प्रोफेशनल लाइफ भी बहुत ज़रूरी था। तो जैसे मेरा प्रोफेशनल लाइफ बढ़ता गया और मुझे लगा कि मेरा काम बहुत बढ़ रहा है और मेरे बच्चे निगलेक्ट हो सकते हैं, उस सिचुएशन में मैंने अपने आप को स्टॉप कर दिया। मैंने उतने ही असाइनमेंट लेना चालू रखा जो मेरे रेगुलर कस्टमर थे और उनको कोई भी वक्त की पाबंदी नहीं थी, वो किसी भी टाइम पे मेरे फ्लेक्सिबल टाइम पे मेहंदी लगा सकते थे। तो मैं ऐसे ही असाइनमेंट लेती थी जब मेरे बच्चे स्कूल में जाते हो, स्कूल में बिज़ी हो, और यहाँ पर हमारे यहाँ एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी स्कूल में ज़्यादा होती है, ट्यूशन वगैरह होता नहीं है, तो इसीलिए सेकेंडरी में आने के बाद बच्चे सुबह से शाम तक स्कूल में ही रहते हैं। तो मैं उसी हिसाब से अपने असाइनमेंट लेती थी और कोई और असाइनमेंट बीच में आ जाता तो मैं अपने पति के साथ उसका स्केड्यूल चेक करके वही असाइनमेंट लेती कि जब मेरे पति मेरी गैर हाजिरी में बच्चों को ध्यान दे पाते। और अब जब मेरे बच्चे बहुत बड़े हो गए हैं, इंडिपेंडेंट हो गए हैं, तो मैं अपने काम पे ज़्यादा फोकस करती हूँ। मैं वही करती हूँ जिससे मुझे खुशी मिलती है। अब जब भी मुझे इस बारे में दूसरे लोग पूछते हैं तो मैं उन्हें वही कहती हूँ कि पहले तो आप अपनी सिचुएशन को इवेल्युएट करो, क्या आपके लिए बहुत ज़रूरी है, अपना प्रोफेशनल लाइफ या आपके बच्चे। क्योंकि अगर आप प्रोफेशनल लाइफ पे बहुत ज़्यादा ध्यान दोगे, फोकस दोगे, तो कहीं ना कहीं बच्चों की ज़िंदगी से थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ आपको करना पड़ेगा। लेकिन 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 अगर आपके पास ऐसा फैमिली सपोर्ट है, आपकी सास, आपकी मॉम, आपका हस्बैंड जो बहुत अच्छे से आपके बच्चों की देखभाल कर सकते हैं, आपसे भी ज़्यादा अच्छे से वो अपने बच्चों की देखभाल कर सकते हैं, तो फिर बेफिक्र होके उनके सपोर्ट के साथ आप अपनी प्रोफेशनल लाइफ में आगे बढ़ो।
लेकिन बीइंग अ मदर मैं जानती हूँ बहुत डिफ़िकल्ट होता है इस तरह से बच्चों को छोड़कर अगर हमें बार बार जाना पड़ता है तो। लेकिन जितना भी आपको टाइम मिले वो आप अपने बच्चों के लिए, परिवार के लिए स्पेंड करके बैलेंस वहाँ पर बना सकते हो। बच्चे भी धीरे धीरे समझ जाते हैं कि मम्मा का जाना ज़रूरी है, ये मम्मा का काम है, जैसे वो स्कूल जाते हैं वैसे मम्मा अपने काम पे जाती है। तो बच्चों के साथ वो ट्यूनिंग रखोगे, वो बैलेंस रखोगे तो आपको भी गिल्टी कम होगी, आपके बच्चों भी बच्चों में भी वो निगलेक्ट फीलिंग नहीं आएगी और आपके पास अगर फैमिली का फुल सपोर्ट है तो आपके बच्चे बहुत सेफली, सिक्योरली पलेंगे बढ़ेंगे। लेकिन जैसे मैंने कहा, हर एक सिचुएशन डिफरेंट होती है, तो आपकी सिचुएशन क्या है उसको सबसे पहले आपको इवेल्युएट करना पड़ेगा। आपको लाइफ में सबसे ज़्यादा क्या चाहिए वो भी आपको इवेल्युएट करना पड़ेगा, क्योंकि मेरे लिए मेरे बच्चों की छोटी सी छोटी बातें और उससे मिले जुले हर एक सिचुएशन में मेरा होना बहुत ज़रूरी है, ये मेरा मानना था। तो इसीलिए मैंने अपने प्रोफेशनल लाइफ को थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ किया और बच्चों की लाइफ को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट दिया। लेकिन जैसे वो बड़े हो गए, मैच्योर हो गए, अपने आप को संभालने लगे, तब मेरे लिए उनको अकेला छोड़ना और अपने काम पे फोकस करना बहुत ही आसान हो गया।
फिर एक है कि पढ़ाई करें या मेहंदी में ही आगे बढ़े। मेरा ये मानना है पर्सनली, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि basic education is the must. जो बेसिक एजुकेशन होता है वो बहुत बहुत ज़रूरी होता है और एक बेसिक एजुकेशन के होने से आपके पास एक सेफ्टी नेट भी रहता है कि अगर कुछ भी आगे हो जाए, अगर आपका मेहंदी का काम बाय चांस ना भी चला तो आपके पास आपका एजुकेशन है जो आपको फाइनेंशियली सपोर्ट कर सकता है किसी भी वक्त। तो इसीलिए एजुकेशन कंप्लीट कर लो अपना बेसिक और फिर जाके मेहंदी में आगे बढ़ो, कोई नहीं रोकता आपको। और फिर आपको अगर काम मिल भी जाता है, जॉब मिल भी जाती है, तो काम करते करते, अपनी जॉब करते करते साइड में आप अपने मेहंदी का बिजनेस भी सेट कर सकते हो अपने फ्लेक्सिबल फ्री टाइम में। और एक बार आपका मेहंदी का काम सेट हो गया, उसके बाद आप अपनी जॉब भी छोड़ सकते हो। बहुत सारे आर्टिस्ट ने इसी तरह अपने काम की मेहंदी की शुरुआत की थी। अब कई लोग पूछते हैं कि मेहंदी सीखने का शौक़ हुआ, सबने सपोर्ट किया, फीस दी आर्टिस्ट लोगों के, और वो मेहंदी सीख भी गए, लेकिन अब दूसरी आर्ट में उसका अट्रैक्शन हो रहा है तो मेहंदी की नहीं जाती, मेहंदी से दिल भर रहा है, अब हमें दूसरा आर्ट सीखना है तो हम क्या करें, अब फैमिली को वापस हम क्यों डिस्टर्ब करें फाइनेंशियली। तो उन लोगों को मैं ये कहती हूँ कि ऐसे तो लाइफ में बहुत अट्रैक्शन आएंगे, आज ये अच्छा लगा, कल वो अच्छा लगा, जो काम चालू है उसे बंद क्यों करना, जो इनकम आपकी चालू है उसे चालू रहने दो, क्योंकि आपको मेहंदी अब आ गई है, इसीलिए आप सैचुरेशन पॉइंट पे पहुंच गए हो। और जब आप सैचुरेशन पॉइंट पे पहुंच जाते हो तो वो काम बोरिंग लगता है। जब आप कुछ नया नया सीखते हो तो वो स्टिम्युलाइजेशन होता है और इसीलिए स्टिम्युलेट करता है आपको माइंड को, इसीलिए आपको उसकी तरफ अट्रैक्शन होता है। जी हाँ, एक ही डिश आप खाते रहोगे तो बोर हो जाओगे। उसी तरह आपको मेहंदी आ गई है, आप सैचुरेशन पॉइंट पे हो, इसीलिए वो बोरिंग लग रही है, लेकिन वो आपको फाइनेंशियली हेल्प कर रही है। तो अगर कुछ चीज़ आपको फाइनेंशियली हेल्प कर रही है, आपका काम अच्छे से चल रहा है तो चलने दीजिए, लेकिन आप दूसरा आर्ट भी साथ में सीख सकते हो। टाइम की मारामारी है तो एक काम करो, मेहंदी को संपूर्ण रूप से बंद मत करो, सिलेक्टिव हो जाओ अपने असाइनमेंट को लेके, कस्टमर के पीछे पीछे मत भागो। आप अपना प्राइस लिस्ट, काम वगैरह एक स्टैंडर्ड पे लाके रख दो कि भाई ऐसा होगा, ये स्टैंडर्ड से मीट होगा, वही असाइनमेंट आप लोगे तो आपको काम भी सिलेक्टिव मिलेगा, अच्छा मिलेगा, पैसे भी आपको मिलेंगे और उस पैसे का इस्तेमाल करके आप दूसरी आर्ट सीख सकते हो। आई बात समझ में? फिर आपको अपने पेरेंट्स से, अपने हस्बैंड से, अपने फैमिली से पैसे नहीं मांगने पड़ेंगे। आपको अगर कुछ सीखना है तो आप इंडिपेंडेंटली अपने पैसों से वो सीख पाते हो और इसीलिए गिल्टी भी फील नहीं होती कि हम किसी को बार-बार फाइनेंशियली बर्डन करते हैं। तो जो काम चल रहा है उसे बंद मत करो, उसे चलने दो, सिलेक्टिव हो जाओ। वही मैं कर रही हूँ आज। मैं बहुत ही सिलेक्टिव मेहंदी के असाइनमेंट लेती हूँ। जिस कस्टमर को मेरा प्राइस लिस्ट परफेक्ट लगता है, मेरा काम के हिसाब से, मेरे काम के हिसाब से मैं वही असाइनमेंट लेती हूँ, तो मुझे मेरे दाम भी मिल जाते हैं, मैं अपने काम से कॉम्प्रोमाइज़ भी नहीं करती और जो मुझे पैसे मिलते हैं वो पैसे मैं नई आर्ट सीखने के लिए इन्वेस्ट करती हूँ। तो ये एक विन विन सिचुएशन हो जाती है और इस तरह से मैं अलग-अलग आर्ट सीखती रहती हूँ।
तो ये फॉर्मूला आप भी यूज़ कर सकते हो जब भी आपको नई नई चीज़ें सीखने के लिए अट्रैक्शन हो। लेकिन एक बात याद रखिएगा, बहुत सारी दिशाओं में एक साथ भागने की कोशिश मत कीजिएगा, क्योंकि कई लोगों को मैंने देखा है मेहंदी भी करनी है, हेयर स्टाइल भी करनी है, मेकअप भी करना है, कुकिंग भी करना है, टेलरिंग भी करना है, मंडला भी करना है, पोर्ट्रेट भी करना है, ऑयल पेंट भी करना है, बोल के मैं थक रही हूँ। तो सोचिए वो कर पाएंगे? वो दौड़ते दौड़ते वही रुक के आपको मिलेंगे, कहीं नहीं पहुँच पाएंगे। तो जी हाँ, ये गोल्डन मंत्रा याद रखिएगा। इसी के साथ मैं भी ना आपसे रजा लेती हूँ। इस टॉपिक पे अगर आपको कुछ कहना है जिसके बारे में हमने बात की है उस टॉपिक पे, तो कमेंट के ज़रिए आप मुझे बताइए ताकि हम अगले वीडियो में बात कर पाए इसके ऊपर। जब तक आप बताते नहीं तब तक हमें कैसे पता चलेगा कि आप कौन सी दुविधा में, कौन से दो राह पर खड़े हो। जब आप बताओगे तो रास्ता मिल जाएगा। तो चलिए वापस मिलते हैं बहुत जल्दी नए वीडियो में। तब तक के लिए जानते ही हो आप, stay blessed, stay inspired and keep inspiring everyone. Take care everyone, bye bye, see you, thank you.